पुस्च्च नमद 2 आई वरावर बन अपॉन 2 बन अपॉन 2X स्क्वार पिलस 5X पिलस 3DX इस प्रिसन को आप दोना तरीके से कर सकते हैं कैसे कैसे एक तो इसके फैक्टर भी हो सकते हैं गोड़न खंड कर लिए 2X स्क्वार पिलस 5X पिलस 3 यानि पहले का अंतिम का गोड़ा 6 जोड़न अपर कितना आने चाहिए 5 तो तीन दो नीच है X स्क्वार पिलस 3X पिलस 2X पिलस 3 X कॉमन 2X पिलस 3 पिलस के बन कॉमन 2X पिलस 3 यानि X पिलस 1 और 2X पिलस 3 इसके फैक्टर हो गए और जब बन अपॉन 2X पिलस 1 2X पिलस 3 फैक्टर हो गए तो फैक्टरों को क्या आंसिक विन्नों से अलग लग कर लिया और जो आंसिक विन्नों से आएंगे उसके बाद वो अलोगा इससे बेटर है आप एक ही बार में हल करना चाहते हैं इसे इसका मेथड़ क्या है इसे हुल स्क्वार बनाते हैं तो सबसे पहले X स्क्वार का गुडांक एक बनाएगे यहां क्या है दो तो दो कॉमल ले लिए यहां से क्या हुचा X स्क्वार यहां क्या हुचा पांच वटे दो X और यहां कितना तीन वटे दो और डी एक्स बन अपॉन टू तो आगे कर दिया बन अपॉन X स्क्वार प्लस पांच वटे दो X प्लस बीच वाले पद का आदा इसका अधा कितना होगा पांच वटे चार पांच वटे चार का वर्ग 25 वटे 16 जोड दिये 25 वटे 16 गटा दिये धन के 3 वटे दो पहले से लिखाए और डी एक्स 1 अपॉन 2 1 अपॉन यहां से लेकर यहां तक एक्स प्लस पांच वटे चार का वलिसकर बन गया और यहां कितना बचा 16 लगुतम यहां कितने का गुड़ा होगा 8 का 8 की यो 24 माइनस के 1 वटे 16 बचेंगे 1 वटे 16 इसे मान लिया X पिलस पांच वटे 4 वरावर T DX वरावर DT तो 1 अपॉन 2 1 अपॉन T स्क्वेर माइनस 1 वटे 4 का वले स्क्वेर DT अब यह सूत्र किसका है यानि लॉग का सूत्र है तो 1 अपॉन 1 अपॉन 2 ए एक ही जगे एक वटे 4 1 अपॉन 2 है लॉग X माइनस A यानि T माइनस 1 अपॉन 4 T पिलस 1 अपॉन 4 और पिलस C यह तो कैंसल हो गई 4 से 4 बचा क्या लॉग T की रख दी बैलू X पिलस 5 वटे 4 माइनस के 1 वटे 4 बटे म X पिलस 5 वटे 4 पिलस के 1 वटे 4 पिलस C 4 उपर नीचे लगतम लगतम निगट के कट गया तो क्या वचा 4 X पिलस के 4 अपॉन 4 X पिलस के 6 पिलस C लॉग उपर से 4 कॉमन अंदर वचा X पिलस 1 नीचे से 2 कॉमन अंदर वचा 2 X पिलस 3 पिलस C आंसर जो आपने कॉमन लिए वो C डेस में चले गई तो इस तरीके से आप आंसर के विन्नों से भी कर सकते हैं सौल्व और ये मैथड सभी के लिए है चाहे वो पहला वाला सूत्र हो चाहे दूसरा तीसरा यानि इन नों सूत्रों में से कोई भी सूत्र बनता है आप इस तरीके का मैथड सभी में बना सकते है एकस स्क्वार का गुडांक एक बनाया जो भी है पिलस माइनस है एकस स्क्वार के अंदर जो भी गुडांक है कॉमन ले लिया कॉमन लेने के बाद बीच वाले पद का आदा उसका बर्ग जोड़ों गटा अलग अलग कर दो कॉस्चिन नम्बर तीन तीसरा आई वराबर बन अपॉन टू एकस स्क्वार माइनस के आठ हैक्स टू एकस स्क्वार माइनस आठ हैक्स पिलस के 25 डी एकस ऐसे ही इसे करना है बन अपॉन टू ले लिया कॉमन एकस स्क्वार माइनस 4 एकस पिलस 25 वटे 2 और लाश्ट में डी एकस बन अपॉन टू वहार बन अपॉन एकस स्क्वार माइनस के 4 एकस बीच वाले पद का आदा 2 उसका बर्ग चार चार जोड़ दिये चार घटा दिये दन के 25 वटे दो पहले से लिखे हैं डी एक्स तो बन अपॉन टू बन अपॉन यहां से यहां तक बन गया क्या एक्स माइनस टू का ओल स्पर यह दो लगतम आठ पच्चेस यानि प्लस के कितने वचे सत्रे वटे दो डी एक्स सत्रे वटे दो डी एक्स एक्स माइनस टू बरावर टी यानि डी एक्स बरावर डी टी तो बन अपॉन टू बन अपॉन पी स्क्वेर प्लस अंडर रूड सत्रे वटे दो का whole square dt सुत्र किसका है 1 upon A A की जगे under root 17 बटे 2 1 upon A 10 inverse T upon under root 17 बटे 2 पिलस C इन से ये root 2 बार कट जाएंगे इसे लेख सकते हैं 1 upon under root के अंदर 34 10 inverse T का मान X minus 2 बटे में अंडर root के अंदर 17 बटे 2 और पिलस C answer इस प्रकार प्रतियक प्रसन को whole बर्ग बना के सॉलू किया जा सकता है नम्मर चार I बरावर 1 upon 2X square plus 3X minus 4DX बनाईए X square का गुड़ांक एक तो दो कॉमन ले लिए 1 upon X square 3 बटे 2X minus के 2DX 1 upon 2 1 upon X square plus 3 बटे 2X बीच वाले प्रका आदा 3 बटे 4 हो गए उसका वर्ग 9 बटे 16 जोड़ दिये 9 बटे 16 घटा दिये रिड़ के दो पहले से लिए हैं DX 1 upon 2 1 upon X plus 3 बटे 4 का होल स्क्वार यहां से रिड़ के 16 जोड़ दूनी 32 और 9 माइनस के 41 बटे 16 DX X plus 3 बटे 4 बटे 4 बटे DX बटे 1 upon 2 1 upon T square माइनस अंडर रूड 41 बटे 4 का होल स्क्वार DT सूत्र किसका है 1 upon 2 1 upon X square माइनस A square 1 upon X square माइनस A square यहांनी 1 upon 2 A A log X minus A और A की जगए यह लिखाया आएगा T plus A अंडर रूड 41 बटे 4 बटे 4 बटे पिलस C यहां 4 चार यह तो कट गए कितना बचा 1 upon अंडर रूड के अंदर 41 log T का माण X plus 3 बटे 4 माइनस के अंडर रूड 41 बटे 4 बटे म X plus 3 बटे 4 पिलस के अंडर रूड 41 बटे 4 उपर नीचे लगुतम और जब लगुतम लेंगे तो क्या होगा कैंसल हो गया लगुतम से लगुतम 4 X plus 3 पिलस अंडर रूड के अंदर 41 माइनस के हैं 4 X पिलस 3 पिलस के अंडर रूड के अंदर 41 पिलस C और आंसर इस तरीके से यहां आपने देखा तो यहां अंडर रूड के निसान नहीं है अंडर रूड के निसान नहीं है साधा दिये गए हैं स्वाल, फैक्टर उनके हो नहीं सकते, हाला के जिनके भी फैक्टर हो जाएंगे, उन्हें आप आनसिक बिननों से भी हल कर सकते हैं, और इस तरीके से भी हल कर सकते हैं, लेकिन यह वाला मैथ़स सभी पर काम करेगा, बीच वाले पद का आदा उसका बर्ग जोड गटा के ओले स्क्वर बना के कोई न कोई एक सूत्र प्राप्त होगा आई बरावर बन अपोन अंडर रूड बन अपोन अंडर रूड बन पिलस एक्स माइनस एक्स स्क्वर डी एक्स तो क्या कहा था कि एक्स स्क्वर का गुडांक बन बनाते हैं तो माइनस चिन कॉमन माइनस चिन कॉमन एक्स स्क्वर माइनस एक्स माइनस का बन और डी एक्स ये माइनस चिन अंडर रूड से बहान नहीं निकान सकते क्यों अंडर रूड के बहान निकलेगा तो ये कैसी माइनस X बीच वाले पद का आदा एक वटे दो बर्ग एक वटे चार जोड़ दिए एक वटे चार घटा दिए रिड का एक पहले से लिखाए और डी एक्स बन अपॉन अंडर रूड के अंदर माइनस का चिन यहां से यहां तक क्या बना X माइनस एक वटे दो का वर्ग और इन्हें एक वटे चार डी एक्स अब माइनस चिन उसी का उसी में गाइव करना है तो गाइव करने के लिए इस पद को पहले लिखना है इसे बाद में लिखना है यह पाँच वटे चार आगे कर दिया माइनस X माइनस एक वटे दो का बर्ग ये पीछे कर दिया माइनस चिन इसी का इसी में गय हो गया माइनस चिन को क्योंकि अंडर रूड के अंदर है इसलिए बाहर इसे कॉमन नहीं ले सकते अब कोश्टक के अंदर जो भी लिखा है उसे माल लिया बरावर T DX बरावर DT यहां से कितना मिला बन अपॉन अंडर रूड के अंदर इसे क्या लग सकते हैं अंडर रूड पाँच वटे दो का उले सक्वेर माइनस T सक्वेर DT और ये सुत्र किसका है बन अपॉन A स्क्वेर माइनस X सक्वेर Sine Inverse X वटे A का Sine Inverse X की जगह T और A की जगह Under Root 5 वटे 2 Plus C Sine Inverse P का मान रख दिया इसे अलगर दे थोड़ा 2X माइनस 1 upon 2 upon Under Root 5 वटे 2 ये तो कैंसल ही हो जाएंगे Plus C Sine Inverse 2X माइनस 1 upon Root 5 Plus C answer मेथड में कोई परिवरतन नहीं आया परिवरतन के वल किसमें आया सूत्र में बन अपॉन Under Root के अंदर A स्क्वार माइनस X स्क्वार जब A स्क्वार माइनस X स्क्वार है तो ये किस का है Sine Inverse X वटे A का सूत्र है अगला प्रसन है 1 upon I बराबर 1 upon Under Root के अंदर 2X स्क्वार Plus 3X 2X स्क्वार Plus 3X माइनस 2DX X स्क्वार का गुडांक बन बनाई है तो 2 Common ये तो 2 Plus के हैं आप चाहें तो इन्हें Under Root से बाहर इस तरीके से भी लिख सकते हैं यहां से 2 Common लिए क्या बचा? X स्क्वार यहां से 2 Common लिए 3 बटे 2X यहां से 2 Common लिए क्या बचा? 1 1 upon Root 2 Under Root के अंदर X स्क्वार पिलस 3 बटे 2X बीच वाले पद का आदा 3 बटे 4 उसका बर्ग 9 बटे 16 जोड़ दिए 9 बटे 16 घटा दिए Red का 1DX 1 upon Root 2 1 upon यहां से यहां तक All स्क्वार बन गया किसका? X पिलस 3 बटे 4 का बर्ग माइनस यह कितने हो गए? 25 बटे 16 DX 1 upon Root 2 इसे मान लिया कुछ देर के लिए X पिलस 3 बटे 4 बरावर T DX बरावर DT इसे मान लिया तो मानने के बाद कितना प्राप्त हुआ? Under Root के अंदर T स्क्वार माइनस 5 बटे 4 का All स्क्वार DT यह सूतर किसका है? 1 upon X स्क्वार माइनस A स्क्वार 1 upon X स्क्वार माइनस A स्क्वार 1 upon Root 2 यह तो लिखाई है Log T पिलस Under Root के अंदर T स्क्वार माइनस 5 बटे 4 का All स्क्वार पिलस C स्क्वार कर दीजिए 1 upon Root 2 Log T का मान यह ऐसा भी लिख सकते हैं 4 X पिलस 3 अपॉन 4 पिलस Under Root के अंदर T का मान X पिलस 3 वटे 4 का All स्क्वार माइनस 25 वटे 16 पिलस C 1 upon Root 2 Log 4 X पिलस 3 यहां 4 लगतम अब कितना आएगा 4 X पिलस 3 का All स्क्वार 4 X पिलस 3 का All स्क्वार माइनस के 25 पिलस C डेस वटे में जो 4 लगतम पूरे में था वो C में चला गया इसे चाहे तो थोड़ा वहाँ सॉलो कर सकते हैं 1 upon Root 2 Log 4 X पिलस 3 पिलस Under Root के अंदर 16 X स्क्वार पिलस चात्ती हो बाहर है दूनी 24 24 X और दन के 9 और यहां से कितने बचेंगे 16 बचेंगे 16 माइनस के 16 पिलस C इससे चाहर कॉमन और बाहर लिख दिया कितना 2 आएंगे बाहर यहां क्या बचेंगा और एंदर पूरे में देख लीजिए कॉमन कितना है 8 भी कॉमन ले सकते है 8 तो 2 X स्क्वार पिलस के 3 X माइनस के 2 आंसर सभी चला